नमस्कार किसान भाइयों और पशुपालकों। किसान भाइयों, हम में से कई पशुपालक भाई अपनी गाय और भैंस से अधिक दूध प्राप्त करने के लिए टीके, दवाइयों या फिर इंजेक्शन का सहारा लेते हैं। यह सभी चीज़ें तो दोस्तों पहले कारगर साबित होती हैं, लेकिन बाद में जो है इनका विपरीत प्रभाव देखने के लिए मिल जाता है। इसलिए दोस्तों अगर आपको जो है अपने पशुओं को इन सभी चीज़ों से बचाना है तो आपको जो है दोस्तों आज मैं इस वीडियो के माध्यम से एक ऐसे रामबाण घरेलू उपाय के बारे में बताऊंगा जो गाय और भैंस का दूध बढ़ाने में कारगर साबित होता है। यह उपाय बहुत ही सरल है दोस्तों और आपको बहुत ही जल्दी इसका रिजल्ट देखने के लिए मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस उपाय को हम घर पर कैसे बना सकते हैं।
अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए खेती किसानी और पशुपालन से जुड़ी जानकारी के लिए, और नोटिफिकेशन बेल को दबाएं, साथ ही ऑल को दबाएं ताकि सभी जानकारी आप तक पहुंच सके सबसे पहले।
तो इस उपाय को बनाने के लिए दोस्तों हमें जो है महुआ के फूलों का इस्तेमाल करना है। ये जो महुआ का फूल होता है दोस्तों, इसमें प्रचुर मात्रा में पोषक तत्व होते हैं। इसके 100 ग्राम में लगभग 17% के आसपास प्रोटीन होता है दोस्तों, 22% कार्बोहाइड्रेट होता है और लगभग 3.5% के आसपास फाइबर होता है, जो हमारे पशुओं के दूध को बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है दोस्तों। तो इसलिए जो है इसका इस्तेमाल यहाँ पर करेंगे। और ये महुआ का फूल दोस्तों आपको किसी भी किराने की दुकान या जो जड़ी बूटी वगैरह बेचते हैं उनकी दुकान पर आसानी से आपको मिल जाएगा दोस्तों। इसकी दाम भी जो है बहुत कम होती है, तो आसानी से इसका उपयोग करके आप अपने पशुओं का दूध बढ़ा सकते हैं। तो इसके बाद दोस्तों हमें एक काम करना है कि हमें जो है इसे अच्छे तरीके से पकाना है। तो उसके लिए जो है दोस्तों एक बर्तन लेना है और उसमें लगभग जो है तीन लीटर के आसपास पानी डाल देना है दोस्तों। और इसमें डालना है हमें लगभग जो है दो किलो के आसपास गेहूं का दलिया। गेहूं तो आप जानते ही हैं दोस्तों कि इसमें जो है प्रचुर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट होता है, साथ में इसमें फाइबर भी होता है और इसमें भी प्रोटीन होता है। तो ये जो गेहूं का दलिया होता है दोस्तों, ये भी हमारे पशुओं के दूध को बढ़ाने का बहुत अच्छा काम करता है। तो इसे हमें अच्छे तरीके से पकाना है दोस्तों। यहाँ पर जो है हम एक अच्छा सा दलिया जैसे तैयार करेंगे, तो उसके लिए दोस्तों इसे पकाना बहुत ज़रूरी है। तो इसे डालने के बाद दोस्तों हमें इसमें डाल देना है ये जो हमने लगभग 200 ग्राम के आसपास महुआ के फूल लिए हैं दोस्तों, इसे हमें डाल देना है। इसे हमें पकाना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि इसे पकाने के बाद जो है इसे हजम करना हमारे पशुओं के लिए बहुत आसान हो जाता है और इसके जो पोषक तत्व हैं दोस्तों हमारे पशुओं को बहुत ही जल्दी से मिल जाते हैं। और इसे जो है हमें अच्छी आंच में अच्छे तरीके से पकाना है दोस्तों। उसके लिए जो है आप बीच बीच में इसे चलाते रहिए ताकि जो दलिया वगैरह है वो जल ना पाए। और जब लगभग जो है दलिया पकना स्टार्ट हो जाए दोस्तों, तो उसके बाद हमें इसमें डाल देना है डेढ़ सौ ग्राम के आसपास तारा मीरा। ये जो तारा मीरा होता है दोस्तों, ये सरसों का ही एक रूप होता है, लेकिन इसमें जो है दोस्तों सरसों से ज़्यादा अच्छे गुण होते हैं। इसकी तासीर गर्म होती है, जिसके कारण से हमारे पशुओं को जो है दोस्तों अपने दूध को बढ़ाने में इसके कारण से बहुत ज़्यादा मदद मिलती है। तो इसे भी अच्छे तरीके से पकाना है दोस्तों, तो इसे हम डाल देते हैं। और इसके बाद दोस्तों हमें लेना है लगभग जो है पचास ग्राम के आसपास शतावरी। शतावरी जो है दोस्तों एक जड़ी बूटी है जिसका इस्तेमाल जो है पशुओं में दूध बढ़ाने के लिए हमेशा से किया जाता है। और ये जो शतावरी है दोस्तों, इसे भी हमें अच्छे तरीके से पकाना है। तो इसके लिए दोस्तों हमें जो है इसे पहले कूटना होगा, चाहे तो आप इसे कूट सकते हैं या तो जो है मिक्सर ग्राइंडर में इसे बारीक पीस सकते हैं। तो चलिए इसे जो है बारीक पीस लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये बिल्कुल बारीक पीस चुका है। तो चलिए इसे भी जो है इस दलिए में डाल देते हैं। और इसे डालने के बाद दोस्तों ये पूरा मिश्रण तैयार है। अब हम जो है इसे उतार सकते हैं, क्योंकि इसमें जो सभी सामग्री हमने डाली हैं, जो दलिया है और जो महुए का फूल है और जो हमने इसमें तारा मीरा डाला है, वो सभी चीज़ें अच्छे तरीके से पक चुकी हैं। तो चलिए अब हम इसे उतार लेते हैं। उतारने के बाद दोस्तों इसे जो है हमें थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देना है और जब थोड़ा ठंडा हो जाए तो हल्का कुनकुना ही इसे जो है हमें अपने पशु को देना है। इसे देने का तरीका ऐसा दोस्तों कि इसे जो है हमें अपनी गाय और भैंस को लगातार जो है सात से आठ दिनों तक देना है दोस्तों। दिन में केवल जो है आपको इसे एक बार देना है और लगातार जो है सात से आठ दिनों तक देना है, जिससे आप देखेंगी कि आपका जो पशु है उसका जो दूध है दोस्तों वो जल्दी से बढ़ करके आ जाता है। वैसे तो जो है दोस्तों इसका रिजल्ट जो है मात्र दो से तीन दिनों में आपको देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन जो है दोस्तों फिर भी जो है इसकी पूरी खुराक देने के लिए आपको जो है लगभग इसे सात से आठ दिनों तक अपनी गाय और भैंस को देना ही होगा, जिससे जो है आपकी जो गाय और भैंस है दोस्तों वो लंबे समय तक अच्छा दूध दे पाती है। तो यह जानकारी दोस्तों आज के इस वीडियो में जानकारी आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताना, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसी आने वाली जानकारियाँ आपको मिलती रहे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।